को जय जोहार।
जय जोहार।
मेरा नाम मेरा नाम श्रीमती मनकुआरी है।
जरा आप अपने बारे में बताइए।
मेरा नाम श्रीमती मनकुआरी बाई है सर। ग्राम पंचायत कुटमा सलखा डांड, जिला जशपुर, छत्तीसगढ़ में रहती हूँ सर। मेरे परिवार में पांच सदस्य हैं सर।
मनकुमारी जी, आपको कौन कौन सी योजनाओं का लाभ मिला है?
मेरे को प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत मेरा पक्का घर भी बन गया है सर। मेरे घर में बिजली भी लग गई है और नल जल से पानी भी आ रही है और गैस भी मिला है सर।
अच्छा मनकुमारी जी, पानी और गैस मिलने से आपके रोजमर्रा की जिंदगी में कितना बदल आया, क्या फर्क हुआ, क्या आसानी हुई?
सर, हम लोग पहाड़ी कोरवा हैं, पहाड़ी क्षेत्र में रहते हैं। ढोढ़ी कुआं सबका पानी पी रहे थे और बहुत दूर पानी लेने जाना पड़ रहा था, एक दो किलोमीटर सर। और जिस कारण हम लोग गंदा पानी पीने के कारण उल्टी दस्त हो जा रहा है, हो जा रहा था। अभी हम लोग नल जल से प्राप्त पानी, शुद्ध पानी पी रहे हैं तो बीमारी से भी बच रहे हैं और समय का भी बचत हो रहा है। और गैस से हम लोग बहुत जल्दी खाना बना रहे हैं। पहले हम लोग लकड़ी से खाना बनाते थे और घर में धुआं हो जा रही थी, खाना जल्दी नहीं पक रहा था, फिर बच्चे खाना खाने के लिए रो रहे थे। अभी हम लोग गैस में जल्दी जल्दी खाना बनाते हैं सर, और समय का भी इसमें भी बचत हो जा रहा है और बच्चे लोग समय से स्कूल जा रहे हैं।
नहीं तो पहले लकड़ी इकट्ठी करके जलाते थे।
जी सर, जंगल से लाके जला रहे थे।
अच्छा, नहीं अब तो अब गैस आया तो नई नई चीजें बनाना भी शुरू किया होगा आपके, जो चूल्हे पर नहीं बन पाती है गैस पर काफी बनता होगा।
जी सर। जी सर।
तो ऐसा कुछ नया सीखा है क्या आपने पकाने का?
जी, नया बनाने हैं।
पकाने में कोई नई चीज सीखी है क्या?
जी सर।
क्या सीखा है?
जल्दी जल्दी खाना बनाने या कुछ बनाने के
नहीं नहीं, जल्दी जल्दी बनाना, कोई अच्छी चीज बनाती हो तो बताओ ना, हम खाने के लिए नहीं आएंगे, आप चिंता मत करो।
जलेबी सब बनाते हैं सर, ढुसका सब, भजिया सब।
अच्छा मनकुंवर जी, आपका स्वयं सहायता समूह क्या क्या काम करता है और इस संबंध में क्या कोई प्रशिक्षण मिला है लोगों को?
सर अभी अभी तो जी सर, मेरा समूह का नाम है दीप समूह और हम लोग बारह सदस्य हैं, जिसमें अभी प्रधानमंत्री वन धन केंद्र में वो दोना पत्तल का प्रशिक्षण पाँच दिन तक दे चुके हैं सर। अभी लगभग हम लोग साढ़े आठ हजार का दोना पत्तल बना चुके हैं।
कितनी बहनें हैं आपके साथ?
बारह।
बारह।
मेरे साथ बारह बहनें जी।
और आठ नौ हजार रुपये का आपने पत्तल और वो सब बना दिया है,
जी सर, बना लिए हैं।
तो वो बाजार मिल जाता है, उसका बिकाई बिक्री हो जाती है?
उस उसको हम लोग अभी वन धन मार्केट में बेचेंगे सर। अभी तो नहीं बेचे हैं, अभी बना के इकट्ठा किए हैं।
अच्छा मनकुमारी जी, आपने बताया कि आप जनमन संगी है, तो आप किस तरह से लोगों को इस योजना के बारे में जानकारी देती है?
जी सर। जी सर। मैं सभी पहाड़ी कोरवा, मेरे पहाड़ी कोरवा के घर घर जाती हूँ और आयुष्मान कार्ड, आधार कार्ड और जाति प्रमाण पत्र, राशन कार्ड, जॉब कार्ड, इसके लिए मैं मेरे पहाड़ी कोरवा भाई बहन को मत हूँ और उन लोग को पंचायत तक ले जाकर सहयोग करती हूँ सर। अभी बहुत लोग का Aadhaar card, Ayushman card, job card, ration card बन बन गया है। जो काम पचहत्तर वर्ष में नहीं हुआ था सर, वो अभी पच्चीस दिन में पूर्ण हो गई है। माननीय प्रधानमंत्री जी को मैं धन्यवाद देना चाहती हूँ। धन्यवाद सर।
मनकुमार जी, आपके आपके धन्यवाद के लिए तो मैं आपका धन्यवाद करता हूं, लेकिन ये जो पीछे इतने सारे बच्चे हैं और बड़े यूनिफॉर्म में हैं और बेटियां तो बहुत ही ब्राइट दिखती हैं, बहुत उनके अंदर कोई जोश जुस्सा दिखता है। अच्छा, मैं बेटियों से पूछना चाहता हूं, आप लोग खेलकूद में कितना हिस्सा लेते हैं? जरा हाथ ऊपर करिए, कौन खेलकूद में हिस्सा लेता है? बहुत कम हुए हाथ ऊपर, धीरे धीरे हो रहे हैं। अच्छा, सब खेलकूद में हिस्सा लेते हैं। देखिए, खेलकूद से नाता रहना चाहिए, कितनी पढ़ाई क्यों ना हो, लेकिन हमने खेलकूद, और आपने देखा होगा कि इन दिनों हमारे जो अवार्ड वगैरह मिलते हैं ना, उसमें ज्यादातर हमें हमारे आदिवासी क्षेत्र के बच्चे बहुत शानदार प्रदर्शन करते हैं। तो इतने सारे बच्चों को देखा तो मेरा मन कर गया आपसे भी थोड़ा एक सवाल पूछ लूं। मनकुमारी जी, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा और ये जानकर और अच्छा लगा कि आपको हमारी सरकार की कई सारी योजनाओं का लाभ भी मिला है और आपको सब चीजों की जानकारी भी है।
जी सर।
आजकल शहर के पढ़े लिखे व्यक्ति को भी मैं पूछूंगा तो शायद उसको हाथ में कागज रख करके बोलना पड़ेगा। ठीक है, आप बिना कागज इतनी योजनाएं बता रही है, ये अपने आप में मेरे मन को प्रसन्नता करने वाली बात है। और इससे भी बड़ी बात है कि इन योजनाओं ने आपकी जिंदगी को आसान करने में मदद की है। आपने लाभ लेने के बाद दूसरों को भी जागरूक करने का काम किया है, क्योंकि जब सभी लोग योजना में शामिल होते हैं तो वो योजना का असर कई गुना बढ़ जाता है। और हमारी सरकार का तो प्रयास यही है कि सरकार की योजना के लाभ से कोई छूटना नहीं चाहिए। चलिए, आइए आपको।